तो यह है मेरे साथ मदनलाल सहनी जो 7 यह साथ साल से अपने बेटे को नहीं मिल पाए आप यह बताए यह सिचुएशन कैसे आए जब अच्छा नो मैने का था तब मेसेज कुछ छोटी सी बात को लेके अपने मुमी पापा के यह चले गई और उसके बाद मेरे उपर मैंने ला डालें आपके ओपर वह रियल थे या फिवरी फर्जी क्योंकि मैं फिजीगली हैं पहले से बच्छे से और बीबी को लाने के लिए वुमन सेल में भी ट्राइ किया वुमन सेल में भी वहां भी में सपल रहा वहां से भी कुछ बात नहीं बनी फिर यह कोट केस हो गये है उसके बाद मैंने वकीलों से मिला बच्चे से तो मिलने के लिए मेरेको प्रमिशन कुछ तो वकीलों ने बोला कि पांच साल तक मा का राइट होता है आप कुछ नहीं कर सकते बच्चे को बारे में यह जो है यह जैसे मैंने सुना है कि बहुत वकील बताते हैं फादर्स को कि पांच साल के बादिए फादर्स मिलसकते कोई रायट नहीं होता है यह सरासर है यह कोई लीगल आ ऑफिशरली नहीं बोला गया है कि उतने यार्स पादर नहीं मिलसकता है यह इसे वर उनको वकीलों ने बताया अब इतने साल हो गये फाइव और सकी आपने अच्छाला फे भी नहीं मां फिर भी वो एक और केस डाल दिया गटना राज्थान की हैं और ऐसा उसकेस की वज़े से मैं ने भी कदम ने उठाए क्योंकि जब मैं यहां ओन डूटी होते हुए भी केस कर रही है और बच्चे को चीनने का केस लगा रही है उसके बाद वकिलो से केस चल रहा है पर अभी उसमें कुछ से सुनवाई नहीं तो आपको विजिटेशन नहीं मिलिया है नहीं मिली आपको कभी बच्चे के साथ वीडियो कॉल फोन कॉल कुछ नहीं नहीं एक बार 2017 में मेरे वर्क प्लेस पे बच्चा और मिसेज आई थी और पैसे की कि अपको बचेности जानता भी है कि मेरे फादर है और मेरे फाद रत कॉन है क्या है घौ सेविटेशन धिल्ट कुछ और गया हुगा नहीं नो बहने का इहां से तो पता भी नहीं झाल झाल